नमस्कार दोस्तों आपका हमारे यूटूब चैनल एजुकेशनल कीड़ा में स्वागत है तो फ्रेंडस आज में आपके लिए स्वाट हैंड उच्छी गती अभ्यास प्रतिलेखन संख्या 33 का डिक्टेशन असी वर्ड परती मिनट की स्वाट से लाया हूँ लिक्टेशन स्टार्ट होने में सेज़ हैं 20 सेकिंड रेडी स्टार्ट उपाध्यच महोदय वर्तमान वित अधिनियम सदन के सामने प्रस्तुत है इस बिल पर मुझे बोलने के लिए आपने समय दिया इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ इस बिल का एक विसेस महतो इसलिए भी है कि यह संकट काल में पेश हुआ है चीन ने हमारे देश पर हमला किया देश पर संकट आया राष्ट को चुनवती मिली और इस चुनवती को हम सबने सुविकार किया जिसके लिए पैसे की आवस्षकता हुई इसको वित्मंत्री ने बड़ी कुसलता से देश के अंदर और देश के बाहर से जुटाया इस बिल का महत्व इसलिए भी है कि हमारी पंचवर्सिय योजना के मध्य में ही यह बिल आया है देश में बड़ी बड़ी योजनाएं अभी अधूरी हैं जिनका पूरा होना देश के लिए बड़ा आवस्षक है इसके लिए भी बखुत बड़ी धनरासी चाहिए देश पर संकट आया और देश जागा कोने कोने से लोगों ने पैसा और सोना दिया और अपने लड़के तक फौज में दिये इस देश में किसानों और गरीबों का जो वर्ग है उसने भी दिल खोल कर इसमें सहयोग दिया उसके बाद जो उन पर अधिक बोज करके रूप में पढ़ रहा है या अनिवारे बचत योजना के रूप में पढ़ रहा है उसको भी वे खुसी खुसी सहन करने को तैयार हैं परंतु वे सरकार से भी कुछ चाहते हैं वे चाहते हैं कि उनकी जो गारी कमाई का पैसा है खुन पसीने का जो पैसा है वह व्यर्थ के कारियों में ना जाए और उसका सदूपयोग हो इसके अतिरिक उनकी कुछ अपनी दिक्कते हैं और परेसानिया हैं जिनकी और सरकार का ध्यान चाहिए इस आपातकाल के समय में तो उनको इन आए दिन की कठिनाईयों से राहत मिलने चाहिए रिण लेने में और अन्य कारियों में जो अलचने पड़ती हैं वे दूर की जाएं किसान भारत की रिण हैं अगर इनको सुविधाएं दी जाएंगी तो देश आगे बढ़ेगा आज जहां देश के साधार्ण लोगों ने इस सरकार का हात बटाया वहां एक वर्ग ने जो की धनी वर्ग कहलाता है अपने साधनों के अनुसार सरकार के सुरच्छा कारियों में सहायता नहीं की मै यह नहीं कहता की उन्होंने बिलकुल सहायता नहीं की लेकिन अपनी इस्थिती के अनुसार सहायता नहीं की जहां तक योजनाओं का संबंद है इस देश को समरिद साली बनाने के लिए योजनाओं पर काफी काम हो रहा है स्टॉप फ्रेंड्स आपको अगर हमाना डिक्टेशन अच्छा लगा हो तो लाइक सेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें ठैंक्स पार वाचिंग